दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel success Mantra by DEEPAK RAI। दोस्तों टाइटल थंबनेल आपने देखा कि किस पर हम चर्चा करने वाले हैं। R O A R O exam में पेपर लीक और परीक्षा रद्द होने के बाद ये कयास लगाए जा रहे हैं तमाम छात्रों सोशल मीडिया पे कि UPPCS 2024 का जो प्री एग्ज़ाम है 17 मार्च को प्रस्तावित है, ये टलने की संभावना है। और जैसा कि आपने देखा कि शासन ने परीक्षा को रद्द किया और साथ ही साथ यूपीपीसीएस के जो परीक्षा नियंत्रक थे उनको अभी एक दो दिन पहले ही हटाया गया है। तो बड़ी बात यहाँ पर यह है कि छात्रों का ये भी कहना है कि आंदोलन में काफ़ी समय गया, साथ ही साथ सरकार के लिए एक बहुत बड़ी ये चुनौती है कि जिस प्रकार से आर ओ ए आर ओ में छवि खराब हुई है, पेपर लीक हुआ, सारी चीज़ें हुई, परीक्षा रद्द करनी पड़ी और अब बहुत कम समय है, 17 मार्च को पेपर है पीसीएस प्री 2024 का। तो क्या इस एग्जाम में सरकार या शासन कह सकते हैं कोई रिस्क लेना चाहती है कि पेपर जिस परीक्षा नियंत्रक के कार्य के समय पेपर जो पब्लिश हुआ छपे होंगे, जैसा कि आर ओ आर ओ और साथ ही साथ यूपीपीसीएस में। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर हम इसी पर चर्चा करने के लिए इस वीडियो को मैं यहाँ बना रहा हूँ। सबसे पहली बात तो आप देख सकते हैं कि ये पेपर है और इस पेपर निकला था यूपीपीएससी के परीक्षा नियंत्रक हटाए गए, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ परीक्षा नियंत्रक को पता होता है कहाँ छप रहा है पेपर, यानी कि जो परीक्षा नियंत्रक साहब थे अजय कुमार तिवारी जी को हटाकर राजस्व परिषद भेज दिया गया। आर ओ आर प्राइमरी परीक्षा में गड़बड़ियां सामने आने पर उन्हें हटाया गया, यानी कि परीक्षा नियंत्रक महोदय थे, इन्होंने गड़बड़ियां इनके प्रूफ हुई तभी तो इनको हटाया गया। और यहाँ पर एक चीज़ आप देखिए, सिर्फ परीक्षा नियंत्रक को होता है कहाँ छप रहा है पेपर। यूपीपीएससी कोई भी परीक्षा हो या बात केवल परीक्षा नियंत्रक को मालूम होती है कि प्रश्न पत्र देश की किस प्रिंटिंग प्रेस में छप रहा है। आयोग के अध्यक्ष को भी यह जानकारी नहीं होती कि पेपर छपने के लिए किस प्रिंटिंग प्रेस में भेजा गया है। प्रश्न पत्रों के कई सेट तैयार किए जाते हैं और अलग-अलग बंद लिफाफों में परीक्षा नियंत्रक के पास भेज दिए जाते हैं। परीक्षा नियंत्रक उनमें से किसी एक सेट को छपने के लिए प्रिंटिंग प्रेस को भेजता है। हालांकि परीक्षा नियंत्रक को भी यह जानकारी नहीं होती कि बंद लिफाफे में कौन सा सेट है, लेकिन परीक्षा नियंत्रक को ये पता है ना कि प्रिंटिंग प्रेस। तो फिलहाल यहाँ पर देखिए जो भी, अ, यहाँ पर अ, बातें निकल के आ रही हैं, 17 मार्च को पेपर हो सकता है या टल सकता है। तमाम सोशल मीडिया पर कई छात्र यहाँ पर कमेंट कर रहे हैं और, अ, क्वेरी भी आती है कि सर क्या पेपर टलेगा। तो देखिए सीधी सी बात है, बहुत कम समय है, आ, यहाँ पर। साथ साथ जिस प्रकार से आर ओ आर ओ में गड़बड़ियाँ हुई और परीक्षा नियंत्रक साहब यही हैं जिनके अधीन पीसीएस 2024 का भी पेपर तैयार हुआ होगा, उन्होंने ही प्रिंटिंग प्रेस में भेजा होगा। तो ये सब सारी बातें हैं, लेकिन हमें क्या करना है, आयोग के नोटिस का इंतजार करना है। आप सभी छात्रों को पता है कि इसके पहले 2018 का जो मेंस एग्जाम था, परीक्षा नियंत्रक श्रीमती अंजू लता कटियार जी थी, अच्छी तरीके से याद है और उनका यहाँ पर मेंशन भी किया गया है, ठीक है। अंजू लता कटियार जी थी है ना। और उनके कार्यकाल में भी यहाँ पर ये चीज़ें की गई थी, पेपर लीक हुआ था और आयोग उनको हटाकर गिरफ्तार किया गया था। तो हमारा ये कहना है कि अभी आप अपनी तैयारियों को अंतिम रूप दीजिए, पेपर होगा या नहीं होगा कुछ दिनों में ही ये कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि आज 5 मार्च है, 17 मार्च को प्रस्तावित है डेट और उसके पहले आपका एडमिट कार्ड भी आना है। लेकिन हमारा ये ये कहना है जो भी चीज़ें हों, पेपर टले या पेपर हो, जब तक आयोग की ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाती आप किसी के बहकावे में मत आइए और अपनी तैयारियों को अंतिम रूप दीजिए। ये फैसला अब आयोग को करना है कि हमें पेपर 17 को ही कराना है या परीक्षा नियंत्रक जब हटाए गए हैं तो उनकी जगह कोई नए अपॉइंट होंगे। वो सारी चीज़ें अपने कार्यकाल में, कार्यभार में क्या कहते हैं, उनका क्या डिसीजन होता है कि हमें कितना समय मिला, हमें परीक्षा को करा सकते हैं या इस परीक्षा को टाला जा सकता है, एग्जाम इलेक्शन बाद हो सकता है, क्योंकि आर ओ आर ओ का पेपर छः महीने बाद होगा, ठीक है। तो अभी इस वीडियो में मेरा ये कहना है कि आप सभी छात्र अपनी तैयारियों को अंतिम रूप दीजिए, थोड़े दिन वेट कर लीजिए और यहाँ पर चीज़ें तस्वीर बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, साफ हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर जो भी प्रोबेबिलिटी ये निकल के आ रही है, जो भी चीज़ें हैं कि परीक्षा चलने के आसार दिख रहे हैं, लेकिन अभी हम यहाँ पर कंफर्म आपको ये नहीं कह रहे हैं, 50-50 है। आप परीक्षा को गंभीरता से अपनी परीक्षा को अंतिम रूप दीजिए, जो भी फैसला होगा आयोग की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन बहुत ही जल्द आपके सामने देखने को मिलेगा। तो अभी के लिए इतना ही। आपके क्या विचार हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.